हेलो पेरेंट्स, बहुत सारे कमेंट्स मेरे पास आते हैं कि बच्चा खाना नहीं खाता है और हमने सब चीज़ें ट्राई कर ली हैं। ऑल्दो मैंने बहुत सारी videos बनाई हुई हैं ऑलरेडी कि बच्चे को खाना खिलाने के आपको क्या करना चाहिए, पर आज मैं थोड़ा सा और रिसर्च करके आप लोगों के साथ एक वीडियो शेयर करने आई हूँ। तो हमें ये जानना ज़रूरी है कि बच्चे को भूख आखिर कम क्यों लग रही है, हमारी तरफ से गलती है या बच्चे की बॉडी में कुछ प्रॉब्लम है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है। तो आज मैं आपको ये सारी चीज़ें बताऊंगी कि क्या कारण होते हैं बच्चे की भूख कम लगने के और क्या चीज़ें करके आप बच्चे की भूख को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो एज ए पेरेंट होता क्या है, कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि हम बच्चे को जब खाना खिलाने की कोशिश कर रहे हैं उस टाइम पर बच्चे को भूख ही नहीं लगी है, या फिर बच्चे ने थोड़ा खाना खा भी लिया तो हम ज़बरदस्ती बच्चे को खाना खिलाने में लगे रहते हैं और ऐसा हो सकता है कि बच्चे का पेट ऑलरेडी भरा हो, या फिर कभी-कभी बच्चे की बॉडी में कुछ न्यूट्रिएंट्स की कमी होती है जिनकी वजह से बच्चे को भूख नहीं लगती है। कभी-कभी ऐसा भी देखा जाता है कि बच्चे के पेट में जो है कीड़े हो जाते हैं। वो पेट में कीड़े किस वजह से हो सकते हैं, या तो गंदा पानी पीने की वजह से हो सकते हैं बच्चे को, या फिर बच्चे को जो भी खाना देते हैं अगर वो अच्छे से नहीं पका है तो उसकी वजह से बच्चे के पेट में कीड़े हो सकते हैं। तो अगर आपको लगता है ना बच्चा अचानक से उसने खाना कम कर दिया है, पहले अच्छे से खाता था, तो ऐसे केस में आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं, तो वो चेक करके आपको मेडिसिन दे देंगे अगर बच्चे के पेट में कीड़े हैं तो। अब मैं आपको बताती हूँ कि बच्चे की भूख को बढ़ाने के लिए आप क्या-क्या कर सकते हैं। नंबर वन, बच्चे की डाइट में आपको आयरन अच्छे से देना चाहिए। कई बार बॉडी में जब आयरन की कमी होती है तो इस वजह से भी बच्चे को भूख कम लग सकती है। तो आयरन रिच जो भी फूड्स हैं, पालक है, खजूर है, एप्पल दे सकते हैं आप, अनार दे सकते हैं आप, चुकंदर दे सकते हैं, ये सारी चीज़ें जो है आप बच्चे को देना स्टार्ट कीजिए। हरी सब्जियां दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, तो इससे क्या होगा, इससे बच्चे का बॉडी में आयरन बढ़ेगा और इससे बच्चे को भूख लगेगी। जब बच्चे को आप आयरन खाने के लिए देते हैं तो साथ में आप विटामिन सी भी दीजिए। विटामिन सी क्या होता है, विटामिन सी वाले फ्रूट जैसे नींबू होता है तो नींबू पानी दे सकते हैं बच्चे, खाने में नींबू डाल सकते हैं, बच्चे को ऑरेंज दे सकते हैं, मौसमी दे सकते हैं, कीवी दे सकते हैं। तो विटामिन सी आप बच्चे को देते हैं तो इससे बच्चे की बॉडी में जो है आयरन अच्छे से एब्जॉर्ब हो पाएगा। नंबर टू, बच्चे को कभी-कभी कॉन्स्टिपेशन, कब्ज़ की वजह से भी भूख नहीं लगती है, पेट अच्छे से साफ नहीं होगा तो बच्चा जो है उसका खाने का मन नहीं करेगा और अच्छे से खाना नहीं खाएगा। तो बच्चे को कब्ज़ ना हो इसके लिए बच्चे की डाइट में आपको फाइबर इंक्लूड करना है। बहुत ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो भी प्रॉब्लम कर सकता है, पर दिन में एक बार आप बच्चे को ओट्स या फिर जो गेहूं का दलिया आता है आप वो दे सकते हैं। पानी ज़्यादा देने से बच्चे को कब्ज़ की प्रॉब्लम नहीं होती है। मेरी बेटी पीहू के लिए मैंने क्या चीज़ किया है, एक साल की जब वो हो गई थी उसके बाद से ही मैंने उसके दूध में कभी भी चीनी ऐड नहीं की। मैं उसको शक्कर का दूध देती थी, जैसे हम बोलते हैं जैगरी पाउडर, जो गुड़ वाली शक्कर होती है, उसका मैं दूध देती थी। बहुत ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा डालिए, इससे भी बच्चे को कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम नहीं होती है। बच्चे को डेली एप्पल ज़रूर खिलाइए, एक एप्पल तो ज़रूर खिलाइए, क्योंकि इससे क्या होता है ना, मेरा खुद का ही पर्सनल एक्सपीरियंस है, जब भी हम एप्पल खाते हैं तो उसके बाद एकदम से हमको बहुत तेज़ भूख लगने लग जाती है। जब भूख लगेगी तो बच्चा खाना मांगेगा और फिर बच्चा अच्छे से खाना खाएगा भी। बच्चे की बॉडी में अगर जिंक की कमी होती है तो इससे भी बच्चे को भूख कम लगती है। तो इसकी कमी को पूरा करने के लिए आप बच्चे को ओट्स दे सकते हो, आप दलिया दे सकते हो, सब्जियां, फल दे सकते हो। फिर देखिए, बच्चे को आपको एकदम से बहुत ज़्यादा नहीं खिलाना चाहिए। क्या होता है ना कि एकदम से बहुत ज़्यादा खिलाएंगे तो बच्चे का पेट भर जाएगा, फिर बच्चा पूरा दिन कुछ नहीं खाएगा, तो ऐसा आपको नहीं करना है। जब बच्चा अच्छे से खाना खाना स्टार्ट कर देता है, मान लीजिए आठ नौ महीने का बच्चा हो गया है, आप उसको दिन में तीन बार मील दे रहे हैं, ब्रेकफास्ट देते हैं, लंच देते हैं, डिनर देते हैं, और उसके बीच में भी आपको बच्चे को स्नैक्स देना है। जैसे बच्चा मान लीजिए आपका एक साल के आसपास हो गया है तो स्नैक्स कुछ हेल्दी स्नैक्स भी हो सकते हैं। अगर आपका बच्चा कम खाना खाता है तो इसका एक कारण ये भी हो सकता है कि आप बच्चे को बहुत ज़्यादा दूध दे रहे हैं। देखिए, बच्चा जब आपका सात आठ महीने का हो गया है तो दूध को आप कम कर दीजिए। बहुत ज़्यादा दूध देंगे बच्चे का पेट भर जाएगा और इससे बच्चा फिर अच्छे से खाना नहीं खा पाएगा। तो दिन में एक ग्लास दूध बहुत है बच्चे के लिए। दूध के अलावा बच्चे को दही दे सकते हो आप, पनीर दे सकते हो, अंडा दे सकते हो। तो ये सारी चीज़ें जो हैं दूध की कमी को पूरा कर देंगी। और सिर्फ बच्चे को दूध देने से अगर बच्चे का पेट भर जाता है और खाना नहीं खाता तो उससे कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि बच्चे को सिर्फ दूध ही मिल रहा है, बाकी सारे न्यूट्रिशंस नहीं मिल रहे हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा बच्चे को कभी भी खाना खाने से एकदम पहले आप पानी मत दीजिए, कम से कम आधा घंटा पहले बच्चे को आप पानी पिला दीजिए, फिर आप उसको खाना खिलाइए। बच्चे को शुरुआत से ही खाने की आदत डालनी है तो मैं हमेशा बोला है कि बच्चे का रूटीन बनाइए कि इस टाइम पर ब्रेकफास्ट है, इस टाइम पर लंच है, इस टाइम पर डिनर है। आपके घर में भी एक रूटीन होगा तो बच्चे को समझ में आएगा कि इस टाइम पर मुझे खाना चाहिए। बच्चे के साथ बैठकर खाना खाइए। तो ये सारी हैबिट स्टार्टिंग से डालेंगे तो बच्चा अच्छे से खाना खाएगा। बच्चे को खाने में वैरायटी दीजिए। डेली एक ही खाना आप खाते हैं तो आप भी बोर हो जाते हैं ना, तो इसलिए बच्चे को एक ही चीज़ मत देते रहिए, थोड़ा थोड़ा चेंजेस लाते रहिए। बच्चे की प्लेट कलरफुल होनी चाहिए। प्लेट प्लेट में आप कुछ कार्टून्स वगैरह कर सकते हैं या फिर प्लेट में कुछ कलरफुल फ्रूट्स रख सकते हैं। इडली बनाई है तो इडली में थोड़ा सा चुकंदर ऐड करके वो इडली लाल हो सकती है, तो बच्चे को थोड़ा लगेगा कि आ, कुछ अलग लग रहा है। तो बच्चे को देखने में और खाने में अगर चीज़ पसंद आएगी तो बच्चा ज़रूर ज़रूर इंटरेस्ट लेगा। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ ये चीज़ें ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही या नहीं। यही था आज का video. Thank you for watching.